So yes, welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Miniratna PSU company SJVN की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2022। यस, यहाँ पर फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया एलिजिबल है, विदाउट GATE स्कोर सिलेक्शन होने वाला है, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि SJVN PSU company देख करके आपके मन में आ रहा होगा सर क्या GATE के माध्यम से सिलेक्शन होगा? बिल्कुल नहीं। CTC प्रोवाइड कर रहे हैं 15 लाख पर एनम, इनके ओर से रिटन टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा, तब आपको नौकरी मिलेगी। फील्ड इंजीनियर की पोजीशन निकाली गई है, इन टोटल 70 वैकेंसी है। बट देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले ही बता देता हूँ ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। सबसे पहले सबसे important, B B Tech in specific branches he apply कर सकते हैं, जैसे सिविल या मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स या एनवायरमेंटल इंजीनियर। दूसरा, ये परमानेंट जॉब नहीं है, 5 साल का कॉन्ट्रैक्ट बेसिस का जॉब है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो, फिट होते हो ये क्राइटेरियाज में, तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो रिजर्व से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुँच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। तो चलिए यार अब डिटेल में बात करते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो, अप्लाई नाउ का लिंक नहीं आया है क्योंकि ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर से एक्टिव होगा, बट पीडीएफ यहाँ पर आ चुका है। फील्ड इंजीनियर का डिटेल पीडीएफ यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया है, इंपॉर्टेंट डेटा हाईलाइट कर लिया है। आप देख सकते हो that SJVN limited is a government of India enterprise, Miniratna PSU company है, जहां पर इन टोटल यहां पर 70 वैकेंसी निकाली गई है। अपर एज लिमिट 30 इयर्स कहा गया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सिविल के अंदर 25 वैकेंसी, मैकेनिकल में 15 वैकेंसी, इलेक्ट्रिकल के अंदर 25 वैकेंसी, एनवायरनमेंट के अंदर 3 वैकेंसी। फिर तो यहाँ पर नॉन टेक्निकल पोजीशन है जो इंजीनियर्स अप्लाई नहीं कर सकते। अच्छा, इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर क्या क्या डिग्री एलिजिबल की गई है आप देख सकते हो, B B tech civil, mechanical, electrical या इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स और B B tech in environmental engineering, या फिर अगर आपके पास full time regular post graduate degree है इन एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग या साइंस तो आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, रिम्यूनरेशन जो है 60,000 ये आपका फिक्स है, प्लस इसके ऊपर एडिशनल रिम्यूनरेशन जो है 100% ऑफ द फिक्स आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर इंक्रीमेंट कैसे होने वाला है इसके बारे में बताया गया है, इन एडिशन मेडिकल फैसिलिटीज बताई गई है। तो ये सब अगर आप ऐड कर लोगे तो सीटीसी आपकी 15 लाख पर एनम की बन जाती है। ठीक, चलिए आगे लेकर चलता हूँ। अब डिस्कशन करते हैं कुछ क्रिटिकल पॉइंट्स के ऊपर, जैसे सिलेक्शन प्रोसेस कैसा रहेगा। सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ही सिंपल सा रखा गया है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट या written test followed by group discussion and personal interview. सबसे ज़्यादा वेटेज है रिटन टेस्ट को, कितना वेटेज दिया गया है 75%, ग्रुप डिस्कशन को 10%, इंटरव्यू को 15% दिया गया है। ऐसे यहाँ पर आपका 100% हो जाएगा। ठीक, जो दुखद बात है वो है टेस्ट सेंटर्स वो लिमिटेड जगहों पर ही रखा गया है, तो पैन इंडिया तो नहीं है, इस चीज़ का आप नोट करते हुए चलना। और आप जो है दो सेंटर की ही चॉइस भर सकते हो, प्रेफरेंस 1 एंड प्रेफरेंस 2, ठीक, उसके बाद चेंज नहीं कर सकते हो। और यहाँ पर सीबीटी एग्जाम जो है उसके अंदर दो पार्ट रहेगा, पार्ट 1 के अंदर 150, 120 एमसीक्यू, जहां पर टेक पोजी, पोर्शन पूछा जाएगा, डिसिप्लिन की चीज़ें पूछी जाएगी। पार्ट टू जो है उसमें थर्टी एमसीक्यू जिसके अंदर नॉन टेक एप्टीट्यूड पूछा जाएगा। Minimum qualifying marks in CBT that is forty percent, but qualifying से क्या ही होता है, मेरिट पर आना पड़ेगा तब नौकरी मिलती है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो पचास परसेंट बाकियों के लिए, मतलब जो नॉर्मल जनरल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए, बाकी S C S T P W D के लिए यहाँ पर फोर्टी परसेंट चल जाएगा। इसके अलावा अगर बात करें प्लेसमेंट कहाँ पर होगा, पैन इंडिया कहीं पर भी हो सकता है, एनीवेयर इन इंडिया, यहाँ पर ये चीज़ बताई गई है। Only Indian nationals can apply, 18 years minimum age आपका होना चाहिए। ये टेम्पररी बेसिस पर जॉब है जहाँ पर तीन साल का फिक्स आपका जॉब रहेगा। एक्सटेंशन जो है वो डिपेंड किया जाएगा कंपनी के रिक्वायरमेंट पर, आपकी परफॉर्मेंस पर, बट मैक्सिमम टू इयर्स का एक्सटेंशन ही आपको मिलेगा। तो टोटल मैक्सिमम पाँच साल आप सर्व कर पाओगे। वैसे एप्लीकेशन फीस काफ़ी ज़्यादा हेफ्टी रखी गई है, यहाँ पर आप देख सकते हो that 600 plus 18 percent GST ये आपकी एप्लीकेशन फीस है। बट अगर आप S C S T P W D candidate हो तो कोई एप्लीकेशन फीस आपको पे नहीं करनी है। इसके अलावा कोई इंपॉर्टेंट डिटेल ऑनलाइन ही आप भर सकते हो, ऑफलाइन भरने का कोई जरिया नहीं है। ऑनलाइन कब से भरना स्टार्ट कर सकते हैं, ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर से स्टार्ट कर सकते हो, टेंथ जनवरी तक आप भर सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope you enjoyed the video. अगर वीडियो पसंद आती है ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसी ऑथेंटिक Job Updates के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Up till then take care, bye bye for now, see ya, bye.